और दिन एक पौधा लगाने के संकल्प के दौरान C.M. शिवरासिंग चोहान समार्टिटी पार्प पहुंचे और जहां C.M. ने करनजी का पौधा लगाया और इस दौरान C.M. शिवरासिंग चोहान ने कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुई चिंथा चताई और क्राइसिस मेनेजमेंट की बैठक में सक्त फैसले लेने के सकेतिया है साथी सीम शिवराज ने प्रदेश के बढ़ते घरेलू हिंसा पर चिंता व्यक्त की है और कहा कि 15 दिन में तीन घटनाएं ऐसी सामने आई हैं जिसने हर किसी को जोर करक दिया है अप राधियों को सक्त सा होगी और मामले को फास्ट्रा कोर्ट में रिजाय जाएगा वहीं कड़ा कानूर बनाया जाएगा अधिक करंज का बधा लगाया तो मुझे भोपाल के सक्तार में प्रोने कल भेंट दिया और आज यहां अधिक करंज का बधा लगाया तो पर्यावरन वचाने सेक्टर ओपन का बियानी चारी है और यह मुझे हास्ट माता सुपित पिखले पंद्रह दिन में तीन ऐसी दुर्भा के पून घटना हुई है जिन्होंने मुझे जग्जोट दिया इंदर दिला दिया तीन बेहनों के पंद्रह दिनों हास काचे गए पतीने का ते यह घरेलू हिंसा का मामला कि अधगंबी रहते हैं और मुझे लगता कि आज भी पहने कहा पतंपू बेहने इन मामलों को बहुत गंबीरता सठी है आए इस बीजी की को मैंने मिर्थेस्टी है कि इस किन्नित अपराद मान के जिन्होंने हाथ काटे हैं उनको जल्द से जल्द सजा मिले पास्ट्रेक पोर्ट को सुनवाई हो लेकिन ये मामला तब और गंबीर हो जाता है अगर और को ये हमला करें तो अपराद हैं लेकिन पती अगर हाथ काटें तो इस दिस्वास काटें अपर साथ प्पेरे लिए जनम जनम का साथ निवान एक कस्में खाई है और घर से ले जाओ जंगर में लखड़ी बीन और हाथ काट तो साथ हान अपराद नहीं है ये फैंकर सम अपराद है पर जिसको केवल तीन सो साथ का मामला नहीं माना जाता है अब इसको धाराद तीन सो साथ लख लेकिन धरे लू हिंसा के मामले पर आज मैंने निर्देश जिये के और कड़ा कानूर बनाया जा साथ हान अपराद हो की तरह ऐसे मामले नहीं जाता है राज मदफ्रेशों में अपीर्द करना चाहिए कि हम मद्धी यूगे इन वर्वा यूग में जी रहें पत्री की मरिया और पत्री के हर कर यह हो नहीं सकता इस रेलू हिंसा के खिलाब इस जंजागरन का अभियान भी चले ये भी मैंने सोचा है आ सकता है झाल असकता है धूगे और ङूँद झाल